गुड मॉर्निंग एवरीवन बच्चों, आज मैं आपको हिंदी में अंग और अह की मात्रा बताऊंगी। ठीक है बेटा? तो चलिए पहले हम समझते हैं कि अंग और अह की मात्रा कैसे लगाते हैं। ठीक है बेटा? आप यहाँ पर देखिए, फर्स्ट में है अंग की मात्रा। किसी भी अक्षर के ऊपर आपको क्या करना है, इसकी मात्रा कैसे लगती है, सबसे पहले यह देखिए। आपको किसी भी अक्षर के ऊपर एक बिंदी लगानी है। जैसे देखिए, क के ऊपर आप बिंदी लगाएंगे तो एक कंग हो जाएगी, ठीक है। और उसके साथ आप ग और न ऐड कर दोगे तो यह बन जाएगा कंगन। इसमें आप देख रहे हो ना, एक बिंदी ऊपर लगी हुई है। उसी तरह से देखिए, ज पर एक बिंदी लगाएंगे ऊपर, ग ल, तो यह क्या हो जाएगा बेटा, जंगल। ठीक है। उसी तरह से प त, त के ऊपर बिंदी लगाएंगे और ग, तो ये बन गया बेटा पतंग। आप देख रहे हो अंग की मात्रा में किसी भी अक्षर के ऊपर कितनी बिंदी लग रही है, सिर्फ एक बिंदी आपको लगानी है। इस चीज़ को आप याद रखेंगे। और अब देखिए अह, अह में क्या करते हैं, इसकी मात्रा कैसे लगाते हैं। किसी भी अक्षर के बगल में आपको ऐसे दो बिंदी लगानी है। अंग की मात्रा में ऊपर में एक बिंदी लगेगा और अह की मात्रा में अक्षर के बगल में दो बिंदी लगेगा। आप इसको ध्यान देंगे, ठीक है। जैसे देखिए न, म और यहाँ पर दो बिंदी लगा देंगे। अह की मात्रा तो नमः। इसका जब आप उच्चारण करोगे तो अंत में आपको ह की ध्वनि सुनाई देगी। जैसे देखिए प में छोटे उ, न और अह की मात्रा पुनः। तो आप सुन रहे हो ना कि लास्ट में क्या आवाज़ आ रही है, ह की आवाज़ मुझे सुनाई दे रही है, ठीक है। जब भी आप इसका उच्चारण करोगे तो उसका अंत में आपको कौन सी ध्वनि या आवाज़ सुनाई देगी बेटा, ह की ध्वनि सुनाई देगी। तो चलिए आज हम सीखेंगे अंग और अह की मात्रा वाले शब्द, ठीक है बेटा।
इसको अनुस्वार भी कहते हैं और इसको विसर्ग कहा जाता है। जो आप आगे जब जाओगे क्लास वन, टू, थ्री में, तब आप इसको पढ़ोगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अंक की मात्रा वाले शब्द, ठीक है। फर्स्ट में देखिए, र के ऊपर आपको बिंदी लगानी है, ग, रंग। इसको क्या पढ़ेंगे? रंग। आप लोग भी इसी तरह से बोल बोल कर बेटा अपनी कॉपी में राइट करोगे तो इससे आपको पता चलेगा कि इसको कैसे पढ़ना है और कैसे राइट करना है। नेक्स्ट देखिए, ज पे बिंदी लगाएंगे, ग ल, तो यह क्या बन गया बेटा? जंगल। क्या बन गया? जंगल। उसी तरह से म के ऊपर बिंदी, ग ल, तो ये बन गया बेटा मंगल। क्या बन गया? मंगल। प त, त के ऊपर आपको बिंदी लगानी है और ग, पतंग। क्या बन जाएगा? पतंग। उसके बाद देखिए, अ पर आपको अंक की मात्रा द र, यह बन जाएगा अंदर। ब के ऊपर बिंदी लगाइए, द र, इसको क्या बोलेंगे? बंदर। ड के ऊपर में आपको अंक की मात्रा लगानी है और ड में आ की मात्रा लगाइएगा तो यह बन जाएगा बेटा डंडा। क्या बन जाएगा? डंडा। उसी तरह से देखिए, प ल पे बिंदी लगाएंगे और ग, यह बन गया बेटा पलंग। क्या बन गया? पलंग। उसी तरह से अ के ऊपर अंक की मात्रा, ड में आ की मात्रा, तो यह बन जाएगा अंडा। क्या बन जाएगा? अंडा। और लास्ट में देखिए, म पर बिंदी लगाइए, द में छोटी र, तो क्या बन जाएगा बेटा? मंदिर। क्या बन जाएगा? मंदिर। तो आप यहाँ पर देख रहे हो अंक की मात्रा किसी भी अक्षर के ऊपर में लगा हुआ है। आप सारे शब्दों में देख रहे हो ना, कहाँ लगा हुआ है? ऊपर में लगा हुआ है। अब चलिए देखते हैं अह की मात्रा। अह की मात्रा अक्षर के बगल में आपको राइट करना है। जैसे देखिए, त प अह की मात्रा, तपह। इसके उच्चारण में अंत में आपको ह की आवाज़ सुनाई देगी, ठीक है। न म अह की मात्रा लगाइए, नमः। क्या हो जाएगा बेटा? नमः। अ त अह की मात्रा, अतः। इसको क्या पढ़ेंगे? अतः। छ में अह की मात्रा छ। प में छोटे उ, न अह की मात्रा लगाइएगा तो यह बन जाएगा पुनः। उसके बाद देखिए फ, ल, त में अह की मात्रा फलतः। तो क्या पढ़ेंगे? फलतः। उसके बाद देखिए म में बड़े उ, ल, त के बाद अह की मात्रा लगाएँगे मूलतः। अ के ऊपर बिंदी, त त में अह की मात्रा अंततः। इसको क्या पढ़ेंगे? अंततः। यहाँ पर देखिए अ और त के साथ अ की मात्रा लगा हुआ है, ये अतः, ये हो गया अतः। और यहाँ पर देखिए अ के ऊपर बिंदी, त त, उसके बाद अह की मात्रा अंततः। इसको क्या पढ़ेंगे बेटा? अंततः। उसके बाद देखिए द में छोटे उ और यहाँ पर अह की मात्रा यहाँ लगा हुआ है, इसको पढ़ेंगे दुख। क्या पढ़ेंगे? दुख। उसके बाद देखिए न में छोटी ई और यहाँ पर आपको अह की मात्रा लगी हुई है और आगे राइट है स पे बिंदी, क में ओ की मात्रा और च, निसंकोच, निसंकोच। ठीक है बेटा, आप लोग होमवर्क में इसको बोल बोल कर बेटा हिंदी की कॉपी में गुड हैंड राइटिंग में आपको राइट करना है और याद रखना है अंक की मात्रा में किसी भी अक्षर के ऊपर हम एक बिंदी लगा रहे हैं और अह की मात्रा में किसी भी अक्षर के बगल में हम दो बिंदी लगा रहे हैं। बस इसी को आप ध्यान रखेंगे। Thank you.